सो हेलो दोस्तों, अभी टाइम हो रहा है दस बज के छप्पन मिनट रात के और आज तारीख है 28 जनवरी यानी कि संडे। हम वेट कर रहे हैं कल मंडे का और मंडे की आज हम प्लानिंग बता रहे हैं कि हम कौन कौन सा ट्रेड लेंगे। तो एडवांस में बता रहा हूँ, पहले मैं Angel One में मेरा अकाउंट है, इसको खोलते हैं। कल की जो मेरी प्लानिंग है थोड़ा हटके है, उसी को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप भी उस पर कर सकते हैं, लेकिन मैं फाइनली फिर आपको बताऊंगा कि देखिए जो मैंने अपनी, ये मेरी रिसर्च पे होता है, मैं अपनी रिसर्च खुद करता हूँ कि मुझे क्या ख़रीदना है क्या बेचना है। और अगर आप भी ऐसे ही करते हैं तो भाई अपना फाइनल डिसीजन खुद लीजिएगा कि आपको ये ख़रीदना है या नहीं ख़रीदना है, ये बेचना है नहीं लगाना है, वो आपका फाइनल डिसीजन आपका होना चाहिए। जैसे मेरा पैसा है तो मेरा डिसीजन चलेगा, आपका पैसा तो आपका डिसीजन चलेगा। किसी का प्रॉफिट होता है तो मुझे उससे कोई प्रॉफिट नहीं मिलता और किसी का लॉस होता है तो मुझे कोई मतलब नहीं है। प्रॉफिट होता है तो अच्छी बात है, आपको प्रॉफिट हो। मैं भी डेली प्रॉफिट निकालता हूँ, थोड़ा सा मैं दिखा देता हूँ। जब से मैं कैश में करने लगा हूँ तो मेरा अकाउंट पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो अब मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको शेयर कर देता हूँ प्रॉफिट एंड लॉस का। ये मेरा प्रॉफिट एंड लॉस है। मैं सीधे प्योर कैश में काम करता हूँ। अब मैं अब मैं इंट्राडे नहीं करता, मैं फ्यूचर नहीं करता। मुझे एक ही चीज़ समझ में आती है, इक्विटी। इक्विटी खरीदो और छोटा मोटा लॉस होता है निकल जाओ, प्रॉफिट को बुक करो, बाहर आ जाओ। तो ये देखो मैंने इक्विटी भी किया है। अभी मैंने यहाँ पर ये नौ सौ सत्तासी रुपये मैंने प्रॉफिट कमाए। पहले लॉस भी कमाया है दो सौ तिरसठ रुपये, सोलह रुपये, ये मेरा लॉस भी हुआ है। लेकिन उससे एक दिन पहले नौ सौ सत्तासी रुपये में अठारह पैसे मैंने प्रॉफिट कमाया, फिर दो सौ तिरपन रुपये मैंने प्रॉफिट कमाया, फिर पंद्रह सौ अट्ठानवे रुपये प्रॉफिट कमाया। कम कैपिटल से कैसे मैंने प्रॉफिट कमाया। अब प्रॉफिट है तो मेरा है और लॉस है तो भी मेरा है। ऐसे आप जब ट्रेड करेंगे जो प्रॉफिट होगा वो आपके रिस्क पे होगा, आपका होगा, और लॉस होगा तो वो भी आपके रिस्क पे आपका होगा। मैं सिर्फ अपनी प्लानिंग शेयर कर रहा हूँ कि हम सेफली कैसे पैसा जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि इंट्राडे और ये ऑप्शन जो बहुत लालच देते हैं कि मल्टीप्लाई पैसा हो जाता है, उसमें रिस्क भी उतना ही होता है, आपका पैसा जीरो भी हो जाता है। मैंने भी बहुत घाटे खाए हैं। तो एक चीज़ तो अकल में आ गई कि भैया इक्विटी पे काम करो, प्योर शेयर खरीदो, थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट लेके बाहर होते रहो। तो मेरी कल की प्लानिंग क्या है मैं बता देता हूँ। अब मैं यहाँ देखेंगे आप, इस पे जाते हैं होम पे, वॉच लिस्ट, वॉच लिस्ट पे आते हैं। कल की मेरी प्लानिंग है MMTC share की। अब बोलोगे कि MMTC तो लॉस में चल रहा है, पचहत्तर रुपये तीस पैसे का है, कोई दिक्कत नहीं है, पचहत्तर रुपये तीस पैसे का MMTC share है। चार्ट पे जाता हूँ तो चार्ट के अकॉर्डिंग यहाँ तो बता रहा है EMA के जो फिल्टर लगा रखा है, EMA की लाइन जो दिख रही है आपको ब्लू कलर की, ये तो बता रही है कि मार्केट का प्राइस अभी डाउन में जा रहा है, नीचे ही है। लेकिन RSI जो बता रहा है कि तीस से नीचे आए तो इसको बाय कर लो और सत्तर से ऊपर आए तो उसको सेल करो। तो तीस से नीचे है, ये अट्ठाईस में चल रहा है, तो मैं कल इसको बाय करूँगा। कितना बाय करूँगा वो बता देते हैं। जैसे मैं बाय पे बटन दबाता हूँ, ये मेरी कल की प्लानिंग है जो आज मैं एक दिन पहले आपको बता रहा हूँ। पचहत्तर रुपये तीस पैसे का शेयर आ रहा है, ठीक है जी।
मैंने बोला ना इंटरडे कभी नहीं करना, मुझे डिलीवरी करना है। डिलीवरी में शेयर मेरे पास होता है, जब बढ़ता है तब मैं बेचता हूँ और उसको निकाल लूँगा, प्रॉफिट बुक कर लूँगा। तो मेरे अकाउंट में दस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये चौरासी पैसे पड़े हैं, दस हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये चौरासी पैसे। और यहाँ पर मुझे जो मैक्सिमम कल शेयर मिलेगा वो एक सौ अड़तीस शेयर मिलेंगे। प्लानिंग क्या है कि अगर मैं कल एक सौ अड़तीस शेयर लेता हूँ और कल रेट नहीं भी बढ़ता, एक दिन बाद भी बढ़ता है, तो क्या प्लानिंग है, मुझे सेम डे बेचने की ज़रूरत नहीं है। तो एक सौ अड़तीस शेयर लेते हैं तो कैलकुलेटर खोल लेते हैं। एक सौ अड़तीस शेयर लेके एक सौ अड़तीस और पाँच रुपये भी मैंने एक शेयर पे कमाया तो छः सौ नब्बे रुपये मेरे बन जाएंगे। थोड़ा कम कर लेते हैं तो चार रुपये भी कमाएंगे तो पाँच सौ बावन रुपये बन जाते हैं। दस हज़ार रुपये पे दस हज़ार चार सौ अड़सठ रुपये लगा के एक दिन के पाँच सौ सात सौ रुपये बनाना बहुत बढ़िया प्रॉफिट होता है। अगर वो उस दिन नहीं आए तो अगले दिन उस रेट पे आ जाएगा। क्यों आ जाएगा मैं एक थोड़ा सा यहाँ पर आपको बताता हूँ। आप यहाँ पर जाना एम एम टी सी पे, जो शेयर मैंने आपको बताया, ये देखो एम एम टी सी, ये शेयर है ना एम एम टी सी। वापस चलते हैं, यहाँ दिखा रहा है ओपन हुआ था पिछहत्तर रुपये अस्सी पैसे पे, हाई गया था अठहत्तर रुपये और अभी कितना है पचहत्तर रुपये तीस पैसे। तो ओपन हुआ पचहत्तर रुपये पे, हाई गया अठहत्तर रुपये और क्लोज हुआ पचहत्तर रुपये पैंसठ पैसे पे, तो इसमें बेनिफिट बन सकता है। तो कल मैं यही ट्रेड लूँगा और इस ट्रेड पे कल मैं आपको एग्जिट जब मैं ट्रेड लूँगा तब भी मैं एक वीडियो बना के डालूँगा, तो उस ट्रेड पे आप भी देखना क्या प्रॉफिट आता है क्या लॉस आता है। मैं फिर बता रहा हूँ, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, मार्केट ऊपर नीचे जाती है, लेकिन ये चीज़ जब आप ग्राफ देखोगे या चार्ट पे जाके हम ग्राफ देखते हैं तो आपको एक चीज़ समझ में आएगी। इसको थोड़ा छोटा करते हैं, ये मैंने पाँच मिनट का लगा रखा है, पंद्रह मिनट का ग्राफ अगर देखें तो ये देखो ये सतहत्तर रुपये अठहत्तर रुपये तक गया है, अभी ये अठहत्तर रुपये पचास पैसे तक भी गया है कुछ ही दिन पहले। तो मैं नहीं मानता कि ये इतना नीचे गिरा, ये ऊपर नहीं जाएगा, ये जाएगा पक्का जाएगा। आज नहीं जाएगा तो कल जाएगा, कल नहीं जाएगा तो परसों जाएगा। दो दिन में भी अगर हज़ार दो हज़ार रुपये बनते हैं, दस हज़ार रुपये लगा के अपना पैसा अपने पास ही और प्रॉफिट का प्रॉफिट, यहीं से पैसा मल्टीप्लाई हो सकता है। और देखो यहाँ पर भी दिख रहा है ई एम आई का, अभी ये बयालीस पे चल रहा है। अगर पंद्रह मिनट के चार्ट के हिसाब से आपको जो चार्ट का टाइम लगाना है कल की डेट में वो पाँच मिनट का लगाना है कि पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे लगा के इसको बाय करना है। ओके, बाय कितना करना है, एक सौ अड़तीस शेयर बाय करूँगा मैं। और चार्जेस की बात करूँ, आ रहा है दस हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये मेरे यूज़ होंगे। और चार्जेस की बात करता हूँ तो मेरा सिर्फ बारह रुपये छत्तीस पैसे टोटल चार्जेस लगेंगे। तो पाँच सौ सात सौ हज़ार रुपये कमा के यार बारह तेरह बारह सौ रुपये कटते हैं, तो कोई बारह रुपये कटते हैं तो क्या दिक्कत है। छोटा मोटा तो देखो बिजनेस कर रहे हैं और इससे अच्छा कोई बिजनेस नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि इस बैंक में पैसा रखने से अच्छा हम यहाँ अगर ट्रेड करें तो प्रॉफिट दे देगा। तो कल मैं एक सौ अड़तीस शेयर ख़रीदूँगा और उसका भी वीडियो बनाऊँगा। अभी ये छोटा सा मैंने एक प्लानिंग वीडियो बनाया आपके लिए।
क्या प्लानिंग देखी क्या है, हर शेयर गिरते गिरते ख़त्म नहीं होता, ये उठता भी है और इसकी ट्रेडिंग यही रही है। तो दोस्तों MMTC की मेरी प्लानिंग है, डिलीवरी में हमेशा ख़रीदो ताकि आपका लॉस ना हो। इंट्राडे में लोगे तो आपको ज़्यादा तो मिल जाएंगे, लेकिन सेम डे में ख़रीद के सेम डे भी बेचना पड़ेगा, हो सकता है लॉस हो जाए। पे लेटर में लोगे ठीक है, आप ले लोगे, यहाँ पर आपको मार्जिन अच्छा मिल जाएगा, बट क्या होगा कि अगर आपके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा और आपको शेयर तो ज़्यादा मिलेंगे, जब ज़्यादा शेयर मिलेंगे अगर एक रुपया भी कम हुआ तो लॉस भी उसी हिसाब से होगा। तो क्यों ऐसा करना है, सेफ खेलो ना, डिलीवरी पे क्लिक करो और उतने का ही लो। तो कल की मेरी प्लानिंग है MMTC share को बाय करना है, डिलीवरी में बाय करना है और सुबह ही बाय करना है। पहले ओपनिंग होते ही, मार्केट ओपन होते ही पाँच मिनट वेट करना है, पाँच मिनट की कैंडल के बाद बाय में लगाना है और देखना डेफिनेटली पेशेंस रख के आप अच्छा प्रॉफिट कमा लोगे। चार से पाँच रुपये अपना मिनिमम प्रॉफिट रख के चलो एक शेयर पे, बहुत होता है इतना। ठीक है दोस्तों, तो कल मिलते हैं। कल मैं जब ट्रेड लूँगा तो आपको एक वीडियो और बना के डालूँगा। वीडियो शेयर अच्छी लगे तो शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना। और दूसरा, अपना पैसा लगाने से पहले अपनी सूझबूझ भी खुद लगा लेना। अगर किसी का प्रॉफिट होता है तो बहुत अच्छी बात है, लॉस होता है तो उसमें मैं कोई भागीदारी नहीं है मेरी, मैं सिर्फ अपनी रिसर्च पे ये वीडियो बना रहा हूँ। तो एक मेरा छोटा सा रिव्यू है, धीरे धीरे क्वालिटी सुधरती जाएगी और अच्छी ट्रेड आती रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए थैंक यू, गुड नाइट। कल मिलते हैं उनतीस तारीख को मंडे।